हेलो फ्रेंड्स मैं हूँ मम्ता और आज मैं आपको बताऊंगी कि नारिल के लड्डू कैसे बना जाते हैं और आप देख भी सकते हैं कितने मुलायम कितने बढ़िया हमारे लड्डू बनके तयार हैं तो चलिए देर किस बात की बनाना स्टार्ट करते हैं सबसे पहले हापे म ले लिए उसमें में डाल दूगी यह दो चमध देशी घी मैंने छोटी चमध से डाला आप एक चमध बड़ी चमध से देशी घी डाल सकते हैं और जैसे हमारा हलका सा मैल्ट होगा हम इसमें डाल देंगे यह एक कप दूद हैं पर मैंने फुल क्रीम दूद लिया आगर अब से अकर बनाएंगे तो एक दम परफेक्ट न हमारा मीथा लड्डू में रहेगा तो यहां पर मैंने एक कप दूद लिया था और आधा कप मैंने इसमें चीनी डाली है चीनी को अच्छे से हम दूद में मैल्ट कर लेंगे इसको चलाते हैं अच्छे से मैट कर लेना और एक से दो मिनट लगेंगे इससे ज़्यादा टाइं हमारा इस चीनी को घुलने में नहीं लगेगा और जैसे ही दूद में उबालाएगा हमारी चीनी गुल के एक्दमत तयार होगी आप देख सकते हैं बढ़ासे दूद में अच्छे से मैल्ट हो चुकी है जैसी हमारी चीनी मैल्ट होगी हमें एक से दो मिनट और इसको दूद को अच्छे से पकाएंगे अब मैं डाल दूँगे इसमें एक कप milk powder और जब हम इसमें milk powder डालेंगे gas की आँच को हम बिल्कुल धीमा कर देंगे अगर तेज आँच पे हम दूद में milk powder मिलाएंगे तो इसमें हलकी सी गुड़ी पढ़ने के chance रहते हैं तो इसलिए जैसे हम इसमें milk powder डालेंगे gas की आँच को बिल्कुल कम कर देंगे और बिल्कुल चलाते हैं अच्छे से इसमें बढ़िया से हमें इस दूद में मिला लेना एक दम गुड़ी नहीं पढ़नी चाहिए हमारे इस दूद मे तो friends अगर आपको मेरी बनी रेसिपी अच्छी लगती है और आप मेरे चनल पर नए हैं तो please मेरे चनल को सब्सक्राइब करना ना भूले और वीडियो अच्छी लगती है तो उस पर comment करना और like share करना भी ना भूले और यह देखिए अच्छे से मैंने सारे milk powder को अच्छे से दूद में मिला लिया एक दम इसमें एक भी गुड़ी नहीं है बढ़ी ऐसे मिला लेना हमें और अच्छे से यह मिल भी जाता है पर गैस के आज को बिल्कुल हम इस टाइम पे बिल्कुल धीमा रखेंगे और जैसे कि मिल जाएगा फिर हम असके बाद में हलकी सी आज को तेज खर देंगे और जैसे हमने अच्छे से मिला लोगे नियुक्त का इरा में मैं डाल मिल जाता या किसी भी लोग भी हलक outros में इस टाइम इस डाइम और सारे दूद में हम आर असका हम बिलकुल इसम आइसा टेक्टस हो जालेगा जैसर हमने इसमें ब्रादर क्योंकि दूट को सोख लेगा और आप देख भी ऐसकम कर T आप इसकी बार बना की रख ले और इस टाइम पर मैं डालेंगे यह एकुममघद देशी गीजा घीजाग Wait जो इसका एकदम बढ़ी हसे स्वाद आता है एकदम बढ़ी सी खुसबज ओशी आती है इसमें तो एक चमल घी इसल आप ज़रूर डालें जब तक हमें इसे इस टाइम पर पकाना क्योंकि तेज पकाएंगे तो यह हमारा जल जाएगा नीचे से आप गयास को कर देंगे बंद इसको ठंडा होने के लिए रख देंगे और यह देखिए 10-15 मिट के बाद में अच्छे से ठंडा हो चुका है तो एक बार और इसमें अच्छे से चला में एक बार बना के रखिए और जब भी आप कंबन करें आप उसको खाईए और यहां पर मैंने थोड़ा सा यह सुखा गोले का बुरादा ले लिया था और यहां पर मैंने थोड़े से काट लिए बदाम और थोड़ा सा मैं यह एक चमच यह गोले का बुरादा और यह मिक् कर लेंगे इससे क्या होगा कि हम अपने लड्डू के अंदर इसको भरेंगे तो देखने में सुन्द लेंगे और खाने में लाजवाब लड्डू बनेंगे यह और हम अपने लड्डू बनाना स्टाट करते तो थोड़ा सा हम यह लड्डू बनाने के लिए जिस तरह से पेड सान दे तो मैने इसमें नहीं डाला है और इस तरह से दबाते यू अच्छे से इसको बंद कर लेंगे और हाथ से इस तरह यह दो में करने ही बढ़ नहीं से इसका स्वाध और भी दुग्ना हो जाता यह higher तो आप मिल्क पाउडर डाल कर भी बनाएं क्योंकि इतना बढ़िया लगता है लड्डू जब आप बनाएंगे तब आपको पता चलेगा तो प्लीज मेरे कहने से एक बार जरूर बनाएं और आपने कैसे बनाएं मुझे जरूर बताएं और मेरी वीडियो को सेल करना ना भू तो आप जरूर ट्राय करें और आपने कैसे बनाएं मुझे जरूर बताएं और यह देखें मैंने सारे लड्डू बनाके त्यार कर लिए एकदम लाज जबाब एकदम फ्रेस फ्रेस लड्डू हमारे बनके त्यार होएं जब आप खाएंगे तो तब कहेंगे कि वहां कितने तो आप जरूर ट्राय करें इस नवरात्रे जरूर बना के रखें और आपने कैसे बनाए मुझे जरूर बताया मिलते हैं नहीं रेसिपी के साथ तब तक के लिए थैंक्यू सो मच और यह देखिए अंदर से कितना बढ़िया लडू निकलेगा यह यह देखिए कितना बढ़िया है तो मिलते हैं नहीं रेसिपी के साथ तब तक के लिए आप इंजॉय करें यह लडू थैंक्यू सो मच